नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का education key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार से जुड़ी हर वो खबर, चाहे आपकी नौकरी से हो चाहे आपके एजुकेशन से हो, हम लेकर आते हैं अपने चैनल के माध्यम से सबसे पहले। लेकिन ये खबर बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। जी हाँ, बिहार के शिक्षक बहाली को लेकर। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना, करीब 33,916 पदों की शिक्षक भर्ती को लेकर यहाँ पर एक अपडेट दे दिया गया है, जिनमें कि करीब 1000 ऐसे पोस्ट हैं जो कि कंप्यूटर साइंस के टीचर के लिए भी दी गई है। दोस्तों, इनकी बहाली कब तक ले ली जाएगी और क्या इस लॉकडाउन में इनकी प्रक्रियाएं शुरू की जा सकती हैं या नहीं, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो आखिर ये कब का न्यूज़ है और कब यहाँ पे इसकी बैठक का फैसला लिया गया है, तो ये बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट और है कि चैनल पे जाएं तो सब्सक्राइब के इस रेड कलर के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का ऑफिशियल अपडेट आप तक जा सके। कल शाम को मैंने एक अपडेट दिया था दोस्तों यहाँ पे यूपीपीसीएस के लेकर एग्जाम को लेकर। जी हाँ, यहाँ पे कुछ वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा है तो जाके जरूर देख लीजिएगा। ओके, और देखिए अभी आप लोगों को दो दिन से मैथ की क्लास नहीं मिल रही है जो मॉर्निंग में मिल रही थी, ठीक है, उसका टाइमिंग एक्चुअली चेंज हो रहा है। ठीक है, टाइम मैं बता दूंगा आपको कि कब से उसकी क्लास होगी आपकी, कल से। तो कल से आपकी क्लास मिलेगी, लेकिन सुबह के आठ बजे नहीं मिलेगी, क्योंकि सुबह के आठ बजे से नौ बजे के बीच में दोस्तों एक क्लास रेडी रहता है हमारा वाइट एजुकेशन पे, वो आपको जीके जीएस के प्रोवाइड करने के लिए, तो थोड़ा सा टाइम वहाँ पे मिसमैनेज हो जा रहा है, तो इसलिए इसकी टाइमिंग जो है मैथमेटिक्स की वो दोपहर या शाम में रखी जाएगी। तो आप लोग कम से कम सहयोग कीजिए और बाकी जो प्रीवियस वीडियो है मैथमेटिक्स के वो जाके सारे, सारे के सारे देख लीजिए एक बार, अगर देखना चाहते हैं तो। चलिए लेकर चलते हैं अब आपको इसके न्यूज़ के अपडेट पे, जो कि बिहार शिक्षक की भर्ती को लेकर यहाँ पे दी गई है आज की खबर प्रभात में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है कि हाई स्कूल में करीब 33,916 शिक्षकों की नियुक्ति पद हुए सृजित। पद हुए सृजित का मतलब यहाँ पे जो यहाँ पे नौकरी की प्रक्रियाएं चल रही थी और ये लॉकडाउन के चलते सारे प्रक्रियाओं को स्थगित कर दिया गया था, उसी की खबर एक अपडेट करके आई है। यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि राज्य में करीब 33,916 शिक्षकों की नियुक्ति की रास्ता साफ हो गया है और मंगलवार को राज्य की कैबिनेट की बैठक हुई है। जी हाँ, इसी मंगलवार को राज्य में ये कैबिनेट बैठक ली गई, इसमें जो पद सृजन की मंजूरी दी गई है। ये दोस्तों कैबिनेट की मीटिंग जो हुई थी ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई है और इस बैठक में उच्च, जी हाँ, उच्च स्तरीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों की करीब बत्तीस हजार नौ सौ सोलह पदों की, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे दोस्तों बत्तीस हजार नौ सौ सोलह पदों के लिए, और कंप्यूटर विषय में यानी कि जो कंप्यूटर टीचर बनने वाले छात्र थे यहाँ पे, उनके लिए भी यहाँ पे करीब एक हजार पदों का जो पोस्ट है वो उसको सृजित किया गया है। तो लगभग यहाँ पे अगर बात करें दोस्तों तो तैंतीस हजार नौ सौ सोलह यानी कि चौंतीस हजार की ये वैकेंसी जो निकाली गई थी, इसमें आपको मंगलवार को इसकी बैठक में सारी चीजें बात हुई है। क्या निष्कर्ष निकला है इस पे हम चर्चा करेंगे। वर्तमान में दोस्तों आपको बता दें कि बिना हाई स्कूल वाले करीब छब्बीस सौ छिहत्तर पंचायतों को उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालय में तब्दील किया जा चुका है। तो ये एक अच्छी अपडेट है। ये जो है अब जो ग्राम पंचायत में उत्क्रमित विद्यालय थे उनको उच्च माध्यमिक विद्यालय में तब्दील किया गया है। तो जो ये नियुक्तियां होगी शिक्षकों की, ये तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह पदों की जो नियुक्तियां होगी, अब वो शिक्षक भी यहाँ पे उनकी तबादला करके यानी कि उनका ट्रांसफर करके यहाँ पे इनको नियुक्ति दी जा सकती है। यहाँ पे दूसरी चीज़ें कही जा रही है दोस्तों कि इनमें से करीब दो सौ एक ऐसे विद्यालय हैं जहाँ पे पाँच-पाँच माध्यमिक शिक्षक के पद अभी खाली हैं यानी कि सृजित किए गए हैं। तो दो सौ एक में अगर पाँच-पाँच स्टूडेंट यानी कि जो शिक्षक हैं वो भेजे भी जाएंगे तो समझिए कि एक हज़ार की पूर्ति तो सिर्फ और सिर्फ ये उत्क्रमित विद्यालयों में ही पूर्ति कर ली जाएगी। ठीक है, बाकी और भी विद्यालय हैं, हर जिले में विद्यालय है, करीब अड़तीस जिलों का यहाँ पे जो बिहार में इनकी बहाली की प्रक्रिया होनी है, तो हर जिले में भी अगर हज़ार हज़ार भी वैकेंसी जाएगी तो ये चौंतीस हज़ार लगभग मैंने बोला है ना, तो करीब चौंतीस जिलों का यहाँ पे काम हो जाएगा। कुछ जिले छोटे भी हैं जहाँ पे इतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी हज़ार शिक्षकों की, लेकिन एक ज़िले में हज़ार वैकेंसी होना बहुत बड़ी बात होती है। और जहाँ पे हर राज्य में, जी हाँ, हर राज्य के हर ज़िले में, माफ़ कीजिएगा, हर ज़िले में अगर एक एक कंप्यूटर टीचर भी दे दिया जाए तो ये हज़ार जो शिक्षकों की नियुक्ति है कंप्यूटर शिक्षक की, ये भी आपूर्ति यहाँ पे कर ली जाएगी। यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि शिक्षक की जो सृजन किए गए हैं, बाकी चौबीस सौ पचहत्तर उत्क्रमित जो उच्च माध्यमिक विद्यालय हैं, ठीक है, उनका पद सृजित नहीं किया गया है। तो करीब चौबीस सौ पचहत्तर ऐसे यहाँ पे ऐसे विद्यालय हैं जिनको उत्क्रमित उच्च विद्यालय में सृजित पद सृजन नहीं किया गया अभी फिलहाल। इनके लिए भी पद सृजन की मंजूरी बल्कि दे दी गई है, मंजूरी मिल चुकी है अभी, लेकिन पद सृजन हुआ नहीं है यहाँ का इन चौबीस का। लेकिन ये छब्बीस सौ छिहत्तर ऐसे विद्यालय हैं जो कि उत्क्रमित विद्यालय थे, उच्च विद्या महाविद्यालय, उनको तब्दील किया गया है उच्च महा उच्च माध्यमिक विद्यालयों में। तो ये इनकी प्रक्रिया अब शुरू हो जाएगी। ये बैठक हुई थी दोस्तों मंगलवार को और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा इसका सारा चीज़ लिया गया है और बताया गया है। यहाँ पे आपको बता दें कि देश, पूरे देश भर में लॉकडाउन का भी माहौल है और कैबिनेट ने इस लॉकडाउन के अवधि में ही संविदा कर्मियों और एजेंसी के माध्यम से जो कार्यरत कर्मी हैं उनकी उपस्थिति और मानदेय भुगतान में कटौती नहीं करने का भी निर्णय लिया है। तो अभी ये तो फैसला सरकार, बिहार सरकार का भी था वैसे तो, लेकिन हमारे जो केंद्र सरकार है उनका भी यही फैसला था कि जो भी यहाँ पे कर्मी हैं, है ना, सरकारी हो या संविदा कर्मी हो, उनका वेतन ना काटा जाए, क्योंकि वो लोग अपने निरंतर यहाँ पे इस लॉकडाउन में भी अपनी सेवाएं दे रहे हैं, तो उनकी सेवाओं का यहाँ पे जो आ, उनकी जो सैलरी बनती है वो काटा ना जाए। उनके माध्यम से जो कार्यरत कर्मियों की उपस्थिति और मानदेय भुगतान में कोई भी कटौती करने का निर्णय नहीं लिया गया है कि यहाँ पे कोई कटौती होगी। और इस अवधि में गैर हाजिर कर्मियों की शत प्रतिशत उपस्थिति मानी जाएगी। और जो लोग यहाँ पे अभी फ़िलहाल गैर हाजिर थे, जैसे कि बहुत लोग क्या हुआ था कि छुट्टियों में घर चले गए थे होली के में, और होली के बाद आ ही नहीं पाए थे क्योंकि लॉकडाउन उसके जस्ट बाद ही लगभग शुरू हो गया था, ठीक है, तो बहुत लोग नहीं पहुंच पाए थे। तो गैर हाजिर कर्मियों के बारे में यहाँ पे बोला गया कि शत प्रतिशत उपस्थित गैर हाजिरी उनकी मानी जाएगी। और सारण जिले में गंगा नदी के बाएं तट पर बली टोला, ठीक है, जिसमें कि नज नज़र मीरा से सबलपुर पछरिया टोला के 45 करोड़ से कोट कटा कटाव रोधी का कार्य भी मंजूरी कर दिया गया। तो ये एक आपका अलग न्यूज़ है यहाँ पे, जो सारण जिले के लिए न्यूज़ दिया गया है, जो कि गंगा नदी के चलते कटाव होता है। खैर ये कोई मतलब नहीं आपके लिए, जो कि मैं यहाँ पे न्यूज़ दे रहा हूँ वो न्यूज़ सिर्फ आपके इस से ही अपडेटेड है यहाँ पे, जो कि हाई स्कूल में करीब तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह पदों का सृजन के बारे में मैंने आपसे चर्चा किया है, ठीक है। और बाकी जो अपडेट आएगा यहाँ पे ऑफिशियल, मैं आपको ऑफिशियल अपने वेबसाइट से और आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से क्लिक करके भी दिखलाऊंगा। लेकिन अभी कोई यहाँ पे अपडेट नहीं था, एक न्यूज़ अपडेट किया गया था, तो मैंने सोचा कि आप तक इस न्यूज़ को शेयर किया जाए। तो आशा करते हैं कि ये सारी चीज़ समझ में आई होगी। इन तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह पदों में एक हज़ार तो आपका कंप्यूटर शिक्षक ही हैं जिनकी नियुक्ति होगी, और कुल अड़तीस ज़िले हैं बिहार में, तो अड़तीस ज़िलों में जो भी उत्क्रमित विद्यालय हैं उनको कुछ विद्यालयों को क्या किया गया है तो उच्च माध्यमिक विद्यालयों में तब्दील किया गया है। और दूसरी चीज़ें हैं कि जो अभी तब्दील नहीं हुए, करीब छब्बीस सौ छिहत्तर ऐसे स्कूल हैं उत्क्रमित जो उसको तब्दील नहीं कर पाया है सरकार, उसको भी मंजूरी दे दी गई है। तो देखिए कब तक इसका आखिर फाइनल आता है कि इनका जो ज्वाइनिंग होगा जैसे होगा वो हर हर एक अपडेट आपको ऑफिशियली बताया जाएगा जैसे भी आता है। फिलहाल अभी देर है क्योंकि कोरोना का यहाँ कहर है, बिहार में भी वही असर है। अभी तेरह और मरीज मिल चुके हैं, जिसके चलते हर वो एग्ज़ाम अभी पोस्टपोन्ड है और वो वैकेंसी अभी पोस्टपोन्ड रखी गई है। लेकिन ऐसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा मीटिंग करके भी चीज़ों को हल किया जा रहा है सरकार के द्वारा। तो सरकार अभी लगी हुई है, देखते हैं कब तक इसका फैसला आ सकता है और आ जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, ऐसे अपडेट हमेशा आपको चाहिए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के ग्रुप में भी, ताकि ये न्यूज़ उनको मिल सके जो लोग शिक्षक बनने के लिए सपना देख रहे हैं या फिर जिन्होंने अभी एस टी ई टी का भी फॉर्म भरा था, एग्ज़ाम दिया था उन लोगों ने, बहुत सारे छात्रों ने, ठीक है, तो उनका भी रिजल्ट जल्द ही आएगा अब, है ना। अगर हो सके तो लॉकडाउन खुलते से ही बहुत सारे रिजल्ट भी सामने आने वाले हैं, तो जैसे जैसे अपडेट आएगा मैं आपको देता जाऊँगा। बीपीएससी के जितने भी परीक्षाएं हुई थी उन सभी परीक्षाओं को अभी फ़िलहाल स्थगित किया गया है। उसके अलावा बिहार एसएससी का फॉर्म भरने का डेट भी स्थगित किया गया है, आगे बढ़ा दिया, एक्सटेंड कर दिया गया है उसको। तो जो लोग नहीं भर पाए हैं वो लोग घर बैठे हैं तो भर लीजिए जल्दी से, और जितना हो सके वो जल्दी अपना सारा डिटेल अपडेट कर लें, क्योंकि जैसे ही लॉकडाउन खुलेगा हो सकता है कि सारी चीज़ें यहाँ पे तुरंत आपको दे होनी पड़ेगी, ठीक है। यानी कि रिजल्ट रिजल्ट सब आने लग जाएगा, या फिर आपका जो ऑनलाइन एग्ज़ाम वगैरह होना है वो भी होने लगेगा। तो थोड़ा सा प्रिपेयर रहिएगा आप लोग इस चीज़ को लेकर, ओके। और जो भी मेरे भाई बंधु हमारे चैनल एक वाई टी एजुकेशन पे भी अगर नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो प्लीज़ चैनल को यहाँ भी जाएं और सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे इस रेड कलर के बटन को दबा के, और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लेंगे ताकि हर एक वीडियो का ऑफिशियल अपडेट यहाँ से भी आपको जा सकेगा। चैनल है वाई टी एजुकेशन, ओके। यहाँ पे सुबह में आपको नौ बजे एक मॉक टेस्ट कराया जा रहा है जो कि आपके R R B, N T P C, S S C, C H G, C, C H S L, हर ट्वेल्थ लेवल के बेस का जितना भी स्टेट लेवल का एग्जाम होता है आप उसके लिए ये वीडियो देख सकते हैं। इनफैक्ट बिहार दरोगा के मेंस के लिए भी जो लोग तैयारी कर रहे हैं शाम को छः बजे हमारे साथ जुड़ के इसका क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, ओके। तो आशा करते हैं कि ये सारी जानकारी से आप अवगत होंगे और आप हमारे वाई टी एजुकेशन और education key86 के टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि वहाँ से हर वो अपडेट आपको दी जा सके। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।